मंदी जिला कारागार में सजा काट रहे कैदियो द्वारा जेल में पेंटिंग, वेकरी के उत्पाद, शॉल, टोपी, जैकेट आदी कई प्रकार की सामगरी बनाई जा रही है जिसकी प्रदर्शनी लोहरी के उपलक्ष पर लोगों के लिए एतिहासिक सेरी मंच के सामने लगाई गई है और लोग भी कैदियो द्वारा बनाए गए सामान की जमकर खरीदारी कर रहे हैं मंडी जेल में बंद महिला कैदी भी गर्म जुराबें, स्वेटर, दस्ताने आदी अपने हाथों से बुनकर तैयार कर रही है और उचित मुल्य पर इन्हें बेचा जा रहा है मंडी SDM रितिका जिंदल ने बताया कि मंडी जिला कारागार के महिला और पुरुष कैदियो द्वारा तैयार उत्पादों को बिक्री हितु लोहरी के उपलक्ष पर एतिहासिक सेरी मंच के सामने सिधकाली माता मंदिर के पास प्रदर्शनी तीन दिनों के लिए लगाई ग उन्होंने कहा कि इस तरह की अनूठी पहल से जहां कैदियों का होसला बढ़ेगा वही उन्हें सुधरने का मौका मिलेगा ताकि जेल से सजा काटने के बाद वापिस अपने समाज में बेहतर जीवन व्यतीत कर सके सब्सवारा बनाए गई यह प्रॉडक्स हैं जो हमारी जेल में हैं महिलाएं एंड मैं इतना बताना चाहूं कि आपको कि अंडर ट्राइल हैं जब भी किसी का ट्राइल चल रहा होता है हम उसको बेकसूर ही मानते हैं जब तक उसका जो गुना जो है वो फाइनलाइज को के और लोट की तरफ से और नाजाए कि हाँ अपकराधी है तो हमारी तरफ से यह बेकसूर लोग हैं तो हम इनको एक उपार्चूनिटी देते हैं कि अपनी लाइफ में कुछ प्रोडक्टिव करें कुछ नए अभरॉडक्स बनाएं और इनको में स्ट्रीम ससाइटी में आने क बिलास्पूर जेल से बीकुछ प्रॉडट्स आए हैं तो नाहन जेल से भी कुछ प्रॉडट्स आए हैं तो ये एक बेसिकली हमारा एक एफर्ट है कि हम अपने जो कह दी है जब वो जेल से छूटेंगे तो एक अच्छी जिंदगी जी पाएं और उनको एक आल्टरनेटिव जो है सोर्स ओफ इंप्लॉइमेंट मिले और जैसा कि हम बोलते हैं कि वेला मन शैतान का घर वो नहीं होना चाहिए जेल में यदि वो बैठे हैं कुछ अच्छा काम करें प्रोड़क्टिव करें और यह जेल नहीं जेल को जेल नहीं मानते हैं हम सुधार ग्र मंदी से बयूरो प्रमोख रूपलाल कॉंडल की रिपोर्ट